सर, राजबाई रोड का शीर्षक एलोबरेट करते हुए आपने ये कहा कि राज कैसे चल रहा है रोड से देख रहे हैं या जो रोड पे चलेगा वही राज करेगा।
जी, मैं मेरा कॉनोटेशन वही था अपने।
जी, मेरा ये एक अपना कोट है कि जो भी इतिहास लिखा गया है वो जिन यात्रियों ने इतिहास लिखा है, चाहे वो पंडित राहुल संकृत्यायन को लो, चाहे वो इब्न बतूता को लो, वेनसांग, फायान, तो एक यात्री के तौर पे sachin pilot 125 किलोमीटर चले हैं, राहुल गांधी लंबा चले हैं कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक, उनका यह दावा है कि हमने दो राज्यों में सरकार बना ली उसके बाद में।
जी। जी।
तो sachin pilot की यात्रा को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, sachin pilot, मैं अभी भी कहूँगा कि दोनों यात्राएं करी, उसमें एक चीज़ निकल के आती है कि हमारा प्रदेश इतना बड़ा है कि कई अच्छे और दिग्गज बड़े नेता हैं, पर पैन राजस्थान कोई अपील रखे ऐसे सिर्फ तीन ही नेता अभी तक मुझे पिछले बीस साल से मैं भी देख रहा हूँ वो नजर आते हैं, ashok gehlot, vasundhara raje, तीसरे हैं sachin pilot.
जी,
तो उनको लेके बहुत एंटिसिपेशन है, युवाओं में उनका बहुत क्रेज है, लोग उन्हें सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं।
क्रेज है
पर अब जिस तरह से ये चीज़ आ रही है, लोगों की एक्सपेक्टेशन और इम्पेशंस उनको लेके बहुत बढ़ रहा है कि अब ये क्या करेंगे।
जी।
तो अब मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा जो लोग देख रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो रोज अंतरकलह की बातें कर रहे हैं, अब उनका अगला डिसाइसिव स्टेप क्या होगा? बिकॉज आप जब भी जाते हैं तो लोग कहते हैं नहीं बात अच्छी कर रहे हैं, सब कुछ अच्छा है, वो मन बना ले।
तारीख पे तारीख, पहले कांग्रेस आला कमान दे रहा था, आप sachin pilot दे रहे हैं।
हाँ, तो अब उनके डिसीजन पे सबकी निगाहें हैं, पर ट्रैक्शन खूब अट्रैक्ट करते हैं।
जी
जयपुर में और कई तबकों में लोग उन्हें एक जाति विशेष का नेता बताते हैं, पर अगर आप बाय एंड लार्ज ट्रैवल करें तो युवा उन्हें पायलट या सचिन के नाम से जानता है। उनकी कास्ट को लेके मुझे अभी तक कोई ऐसा बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं दिखी कि ये है, जबकि यहाँ उनको एक जाति विशेष का नेता ही टैग करने की कई जगह हेडलाइंस में आता है, बट उनका एक चार्म है। अच्छा, कई भाजपा के लोग या उनके परिजन या उनके समाज वाले भी कहते हैं नहीं ये एक युवा है जो अलग सी बात करता है, इसे एक मौका तो देना बनता है।
जी, तो मौका बतौर सीएम या बतौर क्या देना चाहते हैं लोग?
लोग देखिए, जब बहुत सीधी सी बात है, जब पिछली बार वोट था तो एक उम्मीद थी जो यंगस्टर्स में थी, कांग्रेस कार्डर या उनके सहयोगी थी कि उनको मुख्यमंत्री बनने का मौका मिलेगा, बिकॉज आपकी डिलीवरी एक स्टेट में as a chief minister he matter करती है, सारी उन्हीं के हाथ में होता है, बाकी पदों पे बहुत ज़्यादा आप इम्पैक्ट डाल नहीं पाते।
जी जी
तो उम्मीद थी कि वो बने, पावर शेयरिंग के हमने फॉर्मूलेज भी सुने, पर जिस तरह से उन्हें वो कांग्रेस पार्टी ने वो पद नहीं दिया तो शायद लोगों को भी लग रहा है कि ये एक लीडर है जो अनटेस्टेड रह
जी, बाकी वो टेस्ट कर चुके हैं, vasundhara raje को कर चुके हैं या जी।
गया। जी बिल्कुल। अब कई लोगों को जब बात करते हैं तो आप देखिए वसुंधरा जी और अशोक जी की बात करते हैं, पर नई रेफरेंस में प्रधानमंत्री मोदी की एक छवि है जो वो उनको रिलेट करते हैं। इन बड़े नेताओं या राजस्थान के लीडर्स ने क्या एक लेगेसी की, वो बहुत जगह मिसिंग होती है।
सर, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
और आप सभी से अपील है कि thinQ 360 से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें हमें।